Nervous हो? देखिए, एग्ज़ाम से पहले, एग्ज़ाम के बाद ये आपका फियर कि एग्ज़ाम कैसा हुआ है, क्या रिज़ल्ट आएगा, क्या मेरा कोई फ्यूचर है, अगर ऐसा नहीं हुआ तो मैं क्या करूँगी, ये सवाल आपके जहन में आना बहुत नेचुरल है, स्वाभाविक है और काफ़ी हद तक हेल्दी भी है। पर अगर ये एग्ज़ाम फियर अगर आपके स्ट्रेस लेवल्स को बढ़ा रहा है, अगर आप अपने आप को लगातार कोसते जा रहे हैं, आप नेगेटिव हो रहे हैं, तो ये बहुत हानिकारक है। आप अपने आप को सेल्फ मोटिवेटेड रखें। देखिए, ज़िंदगी का एक हिस्सा होता है एग्ज़ाम। एग्ज़ाम एक ज़िंदगी का हिस्सा है, ज़िंदगी नहीं है। आपकी ज़िंदगी इन एग्ज़ाम्स, इन रिजल्ट से कहीं ज़्यादा इम्पॉर्टेंट, अहम है। इस चीज़ को आप समझें, खुद पर विश्वास रखें, खुद को मजबूत करें और लड़ते रहें उन चुनौतियों से जो आपके रास्तों में आ रही हैं। ये जाहिर सी बातें आएंगी और God is always seeing you, your hard work will pay one day, but you have to do it for it. ये नहीं है कि आप बैठ जाएं, रोते रहें कि कैसे होगा, क्या होगा, कोसते रहें, बस बस दुनिया की बस बुराइयां ही करते जा रहे हैं कि क्या है ये, मेरे साथ ही क्यों होता है, क्यों हो रहा है ये, सिर्फ मेरे साथ, पिछले साल भी यही हुआ, इस साल भी यही हो रहा है। तो ये आप पीछे हो रहे हैं उस जनता के जो उस समय बहुत अच्छे से आगे बढ़ रही है, जो मैनिपुलेट नहीं हो रही है। आप मैनिपुलेट हो रहे हैं, आप कमज़ोर हो रहे हैं, जो आपको और पीछे कर रहा है आपकी जर्नी में। आपने चाहे आज तक जो भी किया हो, the days that are left for you to overcome those things, आप उस पर ध्यान दें। जब भी आप उदास हों, बस एक चीज़ अपने आप से कहें, ऑल इज़ वेल, और फिर देखिएगा कि कैसे आपका रिजल्ट चाहे जो भी हो, क्योंकि आपने जो काम किया है उसके अनुसार ही आपको रिजल्ट मिलेगा, ना उससे ज़्यादा ना उससे कम। पर हाँ, ऑल इज़ वेल कहने के बाद आप अपनी जर्नी तक खुशी खुशी हंसते हंसते ज़रूर पहुंचेंगे। All the best, keep hustling guys, और प्लीज़ एग्ज़ाम फियर जैसी चीज़ों को अपने ऊपर हावी ना होने दें। ये सबके साथ होता है और यही टाइम है टू जस्ट फाइट बैक। और जो इस टाइम पे अपने आप को बस स्थिर कर लेगा, and that will be the person who will be winning the race at the end of the game. He will be the winner and she will be the winner, whatever the case is. So, okay, keep hustling. Goodbye.